वेल्कम आपक फियोज आज हम बनाएंगे एक ऐसा पराठा जो आइनोर के अल्शिम दोनों मेरे इच्छ है तो आइए रिस्पी की शुरुआत करते हैं आज हम बनाने वाले हैं लाल माठ का पराठा तो ये लाल माठ है पत्तो को डंठल से अलग कर लेंगे और पत्तो को अच्छ से धो कर बारी काट लिया है मैंने पत्तो को कडाई में ले लेंगे और हलका 30 सेकंड के लिए सौटे कर लेंगे ताके पत्ते सौफ्ट हो जाए जो ये पानी रिलीज हुआ है, पानी के साथ ही हम पत्तों को परात में ले लेंगे इसी में सारा आयन, कैल्शिम, वाइटमिन्स, मिन्रेल्स आपको मिलेंगे रूटीन के मसाले आड़ कर रहे हूं, धनिय का पाउडर, जीरे का पाउडर लाद मिर्ची पाउडर और हल्दी, अब हम इसमें डालेंगे अद्रक, मिर्ची, लहसुन और हरे धनिय का पेस्ट, दो चमच अब हम इसमें डालेंगे एक कप गेहूं का आटा, अब हम इसमें डालेंगे नमक, स्वादनुसार जरत के हिसाब से पानी डाल कर आठे को गून लेंगे हलका तेल डाल कर फिर से एक बार गून लेंगे और पराठे को बेल लेंगे पराठे को धीमियाच पर दोनों तरफ से सेकना है हलका तेल लगा लेंगे और ये पराठा आपका रेडी हो चुका है तो आपी जरूर बनाईए और आपके अन्वा मेरे साथ जरूर शेयर कीजिए तब तक के लिए बाई